आज में आपको त्रियक उपवेशासन बतलाने जा रहा हूं इस आशन को करने के लिए आप प्रातहकाल और शायमकाल दोनों समय चुन सकते हैं वैसे प्रातहकाल विशेश लाबकारी होता है आप सौजक्रिया से निवर्थ हो करके खुले स्थान पर कंबलदरी विच्छा करके बैठ करके आप इसे करेंगे इसमें दोनों पैरों को मोड लिया जाता है और एक हाथ से इससे पहले बाया हाथ से क्या करेंगे कि बाया हाथ को पार करेंगे घुटनों के पार करके और दाया हाथ को ठीक उसके नब्य डिग्रियंस पर ले जाएंगे और चेहरे को भी घुमा देंगे और उस पोजिशन पर कोशिश करेंगे कि एक मिनट से ती मिनट के बीच रह सकें तो देखिए पहले इसको करके दिखाता हूं फिर इसके लाप को भी बताऊंगा कि इस तरह से बैठ गए अब दिख लें है इसे बैठ गये अब यह जो बाया हाथ है अब इस बाया को इससे पहले पार लेक्ते हैं इस तरफ तरह अब इसके इस आध को दाया हाथ को इसके ठीक नएंग लिगी पर अगलाएंगे और यह जो दाय हाथ का जो मद्यमा है इसकी और जो है नजर गुमाएंगे कि और इस हाथ से कोशिद करेंगे इसको इधर दखेलने की अब इसी क्रिया को अब डाय हाथ से करना है इसको इधर लगती है अब आपको इसकी नगविद्री आपक्स पर ले इस आथ से इसको इधर धके लेंगे आनि पैर को इधर दके लना और दृष्ट्य उद्रखनी है मद्यमावली पर दूसरे हाथ के कर दो कर दो तो ऐसा आप एक से तिन नट तक करेंगे इस आशन को करने का बहुत बड़ा लाविया है कि यह घुटने और कमर दर्द में बहुत ही लावकारी है पीठ दर्द के लिए भी बहुत ही लावकारी है और गर्दन के लिए भी बहुत लावकारी है यानि जिल्लों के गर्दन नहीं घुमते हैं उनके लिए भी बहुत भाइदा होगा इनको स्पॉंड लावकारी है इनको बैक पेन हो जाता है कमर में दर्द होता है लंबेगो है उनको बहुत अच्छा रस्पॉंस देता है घुटने की समस्या में भी बहुत लाफकारी है इनकी घुटने में सुजन वो जाती है धुटना दर्द करता है खट-खट की अवाय आती है थे। बहुत लाप करेगा। जिनलों को मुठापा है तो ये मुठापा भी कटाता है ये सूर केंद्र को जागरत करता है भूख लगती है भोजन ठीक से पचता है यह हमारे गुर्दे को गुर्दे समधित कोई और समस्या हो जैसे कि पेसाब में जलन हो या पी बाता हो या पथरी हो गई हो या नली सिकु कि या गुर्दे में इस हूजन हो गया तो वे ठीक करता औरू सब में बहुत अच्छा इसका रस्पोन्स है इंको कुलाइटिस हो जाती है उसमें बहुत अच्छा काम करता है या ग्यास के समस्या है पेट फुला फुला राता है तो उसमें भी यह बहुत लागकारी है तो इस आसन को आप करें और इसका लाव उठाएं इनको इनका stiff neck होता है या stiff shoulder हो जाता है उसमें भी यह बहुत लागकारी होता है जोगी driving करते हैं और उनको दर-दर रहता है बराबर तो उसमें भी यह बहुत लाग देता है या हमारी नसों को रीड की हड्डियों को कसे रुकाएं जो होती है उनको या बहुत पैदा पहुंचाता है वह खून का संचार बहुत बढ़िया हो जाएगा उस शित्र में तो इसका आप लाग उठाएं करें ज़्यादा समय नहीं लेगा या अधिक से दिख साथ आट मिनट का समय है इसमें तो इसको करके आप प्रतिदीन से अगर आप जदक पिड़ी थे हैं तो आप सुबह साम दोनों टाइम भी कर सकते हैं तो आज इतना ही ओम है